दोस्तों, Bigg Boss के सीजन 14 के लाइव फीड में इस समय घर के अंदर Abhinav शुक्ला और Aly Goni के बीच में सबसे बड़ा झगड़ा शुरू हो चुका है। जहां दोस्तों, इस झगड़े के दौरान दोनों ही कंटेस्टेंट ने धक्का मुक्की देने में भी कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी। यहां तक कि दोस्तों, Abhinav शुक्ला ने तो Aly Goni को सरेआम जोरदार धक्का भी दे मारा, तो वहीं दूसरी ओर Aly Goni ने भी Abhinav को काफ़ी भद्दी गालियां दे डाली। दरअसल दोस्तों, आपको बता दें कि इस समय घर के अंदर नया टास्क चल रहा है, जिसमें घर के सभी कंटेस्टेंट को अपनी अपनी साइकिल को सेफ रखना है और घर के सभी कंटेस्टेंट को इस समय दो अलग-अलग टीमों में बांटा गया है, जहां पर एक टीम राहुल वैद्य की है तो दूसरी टीम है रुबीना दिलैक की। इस दौरान दोस्तों, जब Bigg Boss ने इस समय बजर बजाया था तो Abhinav शुक्ला ने गुपचुप तरीके से अपनी साइकिल को तैयार कर लिया था, जबकि इस समय घर के बाकी सभी कंटेस्टेंट की साइकिल पूल के अंदर गिरी हुई पड़ी है, जो कि टूटी-फूटी हालत में है। लेकिन Abhinav शुक्ला ने अपना दिमाग चलाते हुए काफ़ी शानदार तरीके से साइकिल को तैयार कर लिया था, लेकिन बजर बजने के बावजूद Aly Goni ने Abhinav शुक्ला के साथ में छीना झपटी की और साइकिल को तोड़ना चाहा, जिसको कि देखकर Abhinav शुक्ला को काफ़ी गुस्सा आया और इस गुस्से के दौरान Abhinav ने Aly Goni को जोरदार धक्का दे मारा। और Abhinav के धक्के मारने के बाद में Aly Goni को इस कदर गुस्सा आया कि उन्होंने सरेआम सभी के सामने Abhinav शुक्ला को काफ़ी गंदी गंदी गालियां तक दे डाली। जहां दोस्तों, इस लड़ाई के दौरान बीच बचाव करते हुए रुबीना दिलैक भी आ पड़ी और Aly Goni को Abhinav को धक्का मारने से रोक लिया, वरना तो दोस्तों Aly Goni ने भी सोच लिया था कि वो भी इसी तरीके से Abhinav शुक्ला को धक्का मारेगा जिस तरीके से उनको धक्का मारा गया है। फिलहाल दोस्तों, अली और Abhinav के इस झगड़े में आप किसे सपोर्ट करना पसंद करेंगे, कमेंट करके अपनी राय जरूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि Bigg Boss की ऐसी ही चटपटी खबरें आप तक पहुंचे सबसे पहले।